क्या आप अपने छः महीने के बच्चे का डेवलपमेंटल माइलस्टोन जानना चाहते हैं, या आप चेक करना चाहते हैं कि आपके छः महीने के बच्चे का ग्रोथ एंड डेवलपमेंट प्रॉपर है या नहीं, तो यह वीडियो आपके लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं DR D K RAI। आज हम बात करेंगे कि छः महीने के बच्चे में किन किन डेवलपमेंटल माइलस्टोन को चेक किया जाना चाहिए। सबसे पहले बात करेंगे फिजिकल डेवलपमेंट का। बच्चा दोनों दिशाओं में घूमेगा, बच्चा आगे पीछे हिलता रहेगा और बिना किसी सहारे के बैठने लगता है। ऐसे में आपको क्या करना है, अपने पसंदीदा खिलौनों को उसके पास छोड़ दें और ताकि वह आसानी से वहाँ लुढ़क कर पहुँच सके। कम्युनिकेशन स्किल, इसमें बच्चा पहचान लेगा और अपने नाम को रिस्पॉन्ड करेगा। बच्चा आवाज़ निकालकर शोर का जवाब देगा। ऐसे में आपको क्या करना है, अपने बच्चे को उसके नाम से अधिक बार पुकारना है। अगला है कॉग्निटिव स्किल, इसमें बच्चा एक हाथ की चीज़ को दूसरे हाथ में रखता है। बच्चा उन वस्तुओं को पकड़ने की कोशिश करता है जो उनकी पहुंच से बाहर है। ऐसे में आपको क्या करना है, अपने बच्चे को ऐसे खिलौने दें जो एक हाथ में उठाने में आसानी हो। अगला है सोशल डेवलपमेंट। बच्चा दूसरे की भावनाओं का जवाब देता है। बच्चा परिचित चेहरों और अपरिचित चेहरों के बीच अंतर करना शुरू कर देता है। ऐसे में आप उसे लुका छिपी जैसे छोटे छोटे गेम खेलना शुरू कर सकते हैं। अगला है न्यूट्रिशनल डेवलपमेंट। बच्चा भोजन में रुचि दिखाना शुरू कर देता है और चम्मच दिखाने पर अपना मुंह खोलता है। बेबी मीठे आलू और गाजर जैसे शुद्ध भोजन खाना शुरू कर देता है। ऐसे में आपको क्या करना है, उसे दो तीन चम्मच सॉफ्ट फूड देना शुरू करें। अब इनमें किन किन लक्षणों को आपको चेक करना चाहिए। यदि बच्चा किसी दिशा में आगे नहीं बढ़ता है, बच्चा आसपास की आवाज़ों का जवाब नहीं देता है, बच्चा हंसता नहीं है, बच्चा आसपास की वस्तुओं को पकड़ने की कोशिश नहीं करता है और बच्चा माता पिता और अन्य देखभाल करने वालों से प्रेम नहीं दिखाता, तो यह अलार्मिंग साइन है और आपको अलर्ट हो जाना चाहिए और ऐसे में आपको डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। या इन डेवलपमेंटल माइलस्टोन में से कोई भी डेवलपमेंटल डिले है तो इमीडिएटली आपको डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए ताकि बच्चे का समय रहते प्रॉपर इंटरवेंशन किया जा सके। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, दूसरे पेरेंट्स के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। यह वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।